हैलो दोस्तो नमस्कार स्वागा थे आप सभी को हमारे यूटूब चैनल में तो दोस्तो आज मैं Senior Citizen Concession के बारे में बात करने वाला हूँ जैसे कि आपको पता होगा कि शन 2020 COVID-19 के बाद से इंडियन रेलवे में Senior Citizen Discount यानि कि वरिष्ट नागरीकों को जो छूट मिलती थी वो पूरी तरह से बन कर दी गई थी लेडिस हो या जेंस इन सभी का डिसकाउंट यानि कि छूट पूरी तरह से बन कर दी गई थी और अब वह छूट दुबारा मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी इसके उपर रेलवे का जवाब आ चुका है रेल मिनिस्टर अस्विनी वैस्णोण गुरुवार को IIT मद्रास में आयोजित एक समारोह के मोके पर पत्रकारों से बात करते हुए बताया है कि senior citizen discount अब दुबारा चालू नहीं किया जाएगा दोस्तो हमारे रेल मिनिस्टर अस्विनी वैस्णाव का सीधे सीधे कहने का मतलब यह है कि अगर इंडियन रेलवे 100 रुपे खर्च करती है तो 45 रुपे अपने यात्रियों से लेती है और 55 रुपे भारत सरकार इंडियन रेलवे को सबसीडी के तोर पर दे रही है तो अल्डेडी सबसीडी मिल रही है इंडियन रेलवे के तरफ से दोस्तो एक और जानकारी आपको दे देता हूं कि एक सामारों में पूछा गया था कि सन 2020 से लेकर 2022 के बीच में कितने पैसे कमाए है रेलवे ने senior citizen discount को खतम करके तो आपको बता 15 कड़र रुपे का फायदा हुआ है इंडियन रेलवे को इन दो सालों में जो कि senior citizen के discount को बंद करके हुआ है So I hope कि आप सभी को हमारा जनकारी काफी अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो आप हमारे चैनल को like, share and subscribe जरूर करें ताक कि हमारा अगला वीडियो आप तक पहुंच सकें